Guys welcome to my channel ABROCKZZ Teams. आज के दिन का पहला मैच ऑस्ट्रेलियन लीग का खेला जाएगा, Newcastle Jets versus Central Coast Mariners के बीच तीन घंटे तीन मिनट के बाद। इसमें और आईपीएल के बीच में कम से कम पंद्रह मिनट का अंतर है। सो भाई मैं कहूँगा आईपीएल खेलो, अगर अभी आपने इसमें कॉन्टेस्ट ज्वाइन नहीं किया तो मत करो यार, आईपीएल पे ध्यान नहीं लगा पाओगे वरना, क्योंकि आपके पास दो एक टाइमिंग पे दो मैच होंगे, ऐसी गलत मलत बना बैठोगे दोनों टीम्स, इसलिए मैं आपको ये राय दूंगा, तभी मैंने ये मैच स्किप कराया है। एंड आगे से बात करें, मेरा TELEGRAM CHANNEL लिंक है नीचे डिस्क्रिप्शन में। कल मैंने टीम ओपन नहीं दी थी, अरे तो कल मैच ही नहीं अच्छे थे, मैं आपको क्या देता ओपन यार, मैं आपको सही बता तो रहा हूँ, कल मैचेस थे ही नहीं, मतलब गिन गिनती के छः पाँच चार फुटबॉल मैच थे, एक आईपीएल था। आज मज़ा आएगा, आज है वीकेंड, मैं कह रहा हूँ दो टीम आज ओपन दूंगा, कल एक भी नहीं दी ना, आज दो दूंगा, चलो हो गई। अभी देखते हैं, मैं आपको शेड्यूल डाल दूंगा, ऐसे आप टेंशन मत लिया करो भाई, जब एक बार बोल दिया ना ओपन आती तो घबराया मत करो, ठीक है। और गाइस हम इस वीडियो के अंदर किसी भी तरह की चीज़ को प्रोत्साहित नहीं कर रहे, वीडियो बहुत ही ज़्यादा सेफ और नॉलेजेबल है। चलते हैं आगे, बात करें इस मैच की, तो ये वीडियो ध्यान से देखना, इसकी टीम नहीं आएगी क्योंकि ये मैच मैं कवर ही नहीं कर रहा। असल बात तो ये है कि ये मैच मैं खुद भी नहीं खेल रहा, ना इसकी टीम दे रहा हूँ टेलीग्राम पर, क्योंकि ये बहुत रिस्की मैच है, तो मैं ये राय दूंगा स्किप कर लो भाई, नहीं खेला तो। सबसे पहले मैं बात करूँ गोल कीपर की, तो यहाँ पर लूँगा डुंकन को। पहला रिस्क चालू हो जाता है हमारा गोल कीपिंग से। जिन लोग ने भी बिगरेटी लिया वो मिडफील्डिंग पे प्लेयर को ड्रॉप्स करेंगे, अच्छे अच्छे प्लेयर्स को, इसलिए मैं आपको राय नहीं दूंगा ये चीज़ करने की, क्योंकि आप एक गोलकीपर के पीछे अपना एक मिडफील्डर निकाल दोगे यार। मिडफील्डर कितने पावरफुल होते हैं as compare to goalkeeper. And आगे से बात करें फैरल की, मैंने सेंट्रल कोस्ट मराइनर्स के तीन डिफेंडर लिए हैं, जिसमें से मेरे दो मेन प्लेयर हैं, एक फैरल और एक रॉक्स। मैं आपको बता दूं असल बात ये थी कि फैरल को लेने का कारण था सेफ जाना, मैं आपको साफ बता रहा हूँ, क्योंकि फैरल ने इस सीज़न जब अपनी शुरुआत की थी सीज़न की, उसी मैच में इस बंदे ने न्यू कैसल जेट्स को गोल लगाया था, तो सामने वाली टीम को ये प्रेशर में रख सकता है, क्योंकि जो पहले ही ऑलरेडी इतने ज़बरदस्त गोल कर चुका हो एक टीम को, तो वो प्रेशर में रहेगी सामने वाली टीम। एंड रॉक्स की बात करें, रॉक्स का भी मैं आपको सेम बताऊंगा कि भाई ज़बरदस्त प्लेयर है, पिछले मैच में इसने किया था वेलिंगटन फियोनिक्स के खिलाफ ज़बरदस्त असिस्ट, तो मैं बहुत काफ़ी खुश हूँ कि इनका एक एक प्लेयर अच्छा करता ही जाता है। अब आता है हैच। हैच ने इस सीज़न तीन गोल कर दिए और एक भी मैच प्लेइंग इलेवन में नहीं खेला। अब आप हैरान हो रहे होगे, एक भी मैच खेला नहीं, तीन गोल कैसे किए, तो कारण है सब्स्टिट्यूशन। इसको सब्स्टिट्यूशन पे लाते हैं, ये एक आधा गोल कर जाता है और अपनी टीम को जिता जाता है। ये चीज़ तो अच्छी बनाई हुई है भाई इन्होंने। प्लेइंग इलेवन में डालते नहीं प्लेयर को, सब्स्टिट्यूशन में प्लेयर आता है, एक गोल करता है, जीत चलता बनता है भाई। <laughs> हाँ चलो इनके लिए तो ठीक है। बाकी ग्रैंड लीग जब अगर आप खेलते हो ना, अगर आप इस प्लेयर को नहीं लोगे अगर सब्स्टिट्यूशन पे भी, तो भी भाई जीएल नहीं जीत पाओगे। इसलिए आपको राय दूंगा भले इसकी ये लाइनअप्स में हो ना हो, इसको टीम में ले लिया करो भाई जीएल की। एंड आगे से बात करें हॉफमैन की, यहाँ पर है जेसन हॉफमैन। पिछले मैच में इस सीज़न का पहला गोल किया इस बंदे ने, उम्मीद कम थी लेकिन फोर्थ डिफेंडिंग पे गोल तो कभी ना कभी होना ही था, हर एक डिफेंडर गोल करके दिखाता है फोर्थ डिफेंडिंग में। एंड डी वॉल डी हॉल की बात करें, डैनियल हॉल को आप अभी ले लीजिए, क्योंकि फोर्थ डिफेंडर मैंने रॉवल्स या डी हॉल में से एक लेना था, मिलर शायद नहीं खेलेगा, सो मैंने डी हॉल को चुना फोर्थ डिफेंडर को। एंड आगे से बात करें थुरगटे, अगर आपने सच्ची में गोल कीपिंग का रिस्क नहीं लेना, तो आप थुरगटे की जगह नीचे से ले सकते हो, एक प्लेयर खेलेगा ये आपके सामने, इसका नाम है एस एवेस, तो आप इसको ट्राई कर सकते हो। अगर आपने क्रेडिट वेडिट बचाने हैं फिर आपका बिगरिटी भी आ जाएगा, लेकिन अगर ये आपने करना है, मैं मैं नहीं कर रहा, मैं तो थुरगटे के साथ ही हूँ। एंड डी पेना की बात करें, डी पेना इस बार कैप्टन के लिए बढ़िया चॉइस नज़र आ रहा है, ऑलमोस्ट बहुत गोल्स हैं इस सीज़न, तो मेरे को न्यू कैसल जेट्स की टीम से कोई प्रॉब्लम नहीं है। एंड बी नकोलो की बात करें, नकोलो जो इसको परमानेंट पेनल्टी टेकर घोषित कर दिया, कॉन्जिक्यूटिवली पाँच मैच तीन मैच में पाँच अप्रैल को गोल किया था, तेरह अप्रैल को गोल किया था, सत्रह अप्रैल को गोल किया था, कॉन्जिक्यूटिव फॉर्म में तीन गोल कर चुका है एक ही साथ, एक भी मैच में गैप नहीं दिया, और तीन इसमें से एक दो पेनल्टीज़ हैं। सो बी नकोलो बहुत बढ़िया चल रहा है इस सीज़न। आगे से बात करें बी माइक की, बी माइक को भाई ड्रॉप मत करना, अगर आपने लेना ही है सामने वाला प्लेयर, अगर आपने गोल कीपिंग बदलनी है तो, बट मैं इसको ड्रॉप मत करना। एंड कमिंग्स को भी ड्रॉप नहीं करना, ये दोनों मेन पिक हैं। अगर आप टीम बनाने की शुरुआत कर रहे हो और आपकी टीम में ये दोनों प्लेयर्स नहीं है तो गाइस पूरा मैच आपका रिस्क में बीतेगा, इसलिए यही राय दूंगा मत करना। कल भी मैंने बोला था जो जे रॉड्स को ड्रॉप मत करना, और मैंने मेरा कैप्टन था, कई लोगों की टीम में भी नहीं था, तो काफ़ी अच्छी विनिंग हो गई थी उस मैच के अंदर, लेकिन मिस्टेक मत करना। एंड आगे से बात करें मॉरिसिची की, मॉरिसिची की वापसी हुई है। कई लोग कहते हैं फ्लॉप है, अरे फ्लॉप का खेले ही कितना है, एक दो तो वो प्लेइंग इलेवन में मैच खेला है बेचारा, पिछले मैच में उसने वापसी की, बहत्तर मिनट में एक गोल एक असिस्ट भी कर दिया। तो अगर नहीं भरोसा तो बॉमेन ले लो सामने वाली टीम का, बाकी मैं तो मॉरिसिची के साथ हूँ। आगे से बात करें कैप्टन की, कैप्टन है बी माइक, वाइस कैप्टन है Cummins, taking a risk on B Mike, और बी डी पेना सेफ है, आप पेना के साथ जा सकते हैं, पर मैं नहीं जा रहा। ये मेरी टीम में, मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, बाय।